और इसी लिए हर दिवाली मैं मेरे परिवार जनों के बीच मनाने के लिए आता हूं क्योंकर आप मेरे परिवार जन है मैं आपका परिवार का साथी हूं तो मैं यहां में प्रदान मंत्री के रूप में नहीं आया, मैं आपके परिवार के एक सदस्रे के रूप में आया हूँ। आप सभी के बीच आना जो भाव अपने परिवार के बीच जाकर के होता है वो ही भाव मेरे मन में होता है और जब से मैं इससे मेधानिक जिम्मेवारी को समाल रहा हूँ आज उसको बीच साल से बेदिक समय हो गया बहुत लंबे अर्शे तक मुझे देश्वासियों ने इस प्रकार के सेवा का मौका दिया पहरे गुजरात वालों ने दिया देश्वासियों ने दिया लेकिन मैंने हर दिवाली सीमा पर तैनात आप मेरी परिवार जनों के बीच बीच अवी आज मैं फिर आपकी बीच आया हूँ आपसे गनी उर्जा लेकर जाओंगा नया उमंग लेकर जाओंगा नया विश्वाश लेकर जाओंगा लेकिन में अकेला नहीं आया मैं मेरे साथ एक सो तीस करोड देश वाशियों के आशिरवाद आपको लेकर लेकर क्या आया धेर सारा आशिरवाद लेकर क्या आया आज शाम को दिवाली पर एक दिया आपकी वीरता को आपके शावर्य को आपके पराकरम को आपकी त्याग और तप्रच्या के नाम पर और जो लोग देश की रक्षा में जुटे हुए हैं कि ऐसे आप सब के लिए हिंदुस्तान का हर नागरी कि उद्धिये की जोद के साथ आपको अनेक अनेक शुब कामनाई भी देता रहेगा और आज तो मुझे पक्का विश्वास है कि आप घर पर बात करेंगे हो सका तो फोटू भी भेज देंगे और मुझे पक्का विश्वास आप कहें हाँ आ या रहा इस बार तो दिवाली कुछ और थी कहेंगे ना देखेंगे आप रिलेक्स हो जाएए है आप कोई कोई आपको देखते नहीं आप चिंता मत किजिए आप यह भी बताएंगे ना तो मिठाय भी बहुत खाई थी नहीं बताएंगे तो बोलो ना साथियों आज मेरे सामने देश के जो वीर है देश की जो वीर बेटियां है वो भारत मा के ऐसी सेवा कर रहे हैं जिसका सवभाग्य हर किसी को नहीं मिलता है किसी किसी को ही मिलता है जो सवभाग्य आपको मिला है मैं देख रहा हूँ मैं मैं वैसूस कर रहा हूँ आपके चहरे के उन मजबूत भावों को मैं देख रहा हूँ आप संकल्पों से भरे हुए हैं और यही आपके संकल्प यही आपकी पराक्रम की पराकास्टा करने की भावनाएं चाहे हिमाले हो रेगिस्तान हो बर्फिली छोटियां हो गहरे पानी हो कहीं पर भी आप लोग मा भारती का एक जीता जाकता सुरक्षा कवच्छ हैं आपके सीने में वो जजबा है जो 130 करोड देश स्वासियों को भरोसा होता है वो चैन की निंद सो सकते हैं आपके सामर्था से देश में शान्ती और सुरक्षा एक निश्चिंतता होती है एक विश्वास होता है आपके पराक्रम की वज़े से हमारे परवों में प्रकाश फ्रता है खुशियां भर जाती है हमारे परवों में चांड चांद लग जाते हैं अभी दिपावली के बाद गोवर्दन पूजा भईया दूच और छट परव भी बिलकुल गिंती के दिनों में सामने आ रहा है आपके साथ ही मैं सभी देश वाचियों को नौशेरा की इस वीर वसुंद्रा से इन सभी परवों के लिए देश वाचियों को भी बहुत बहुत सुपकामनाय देता हूँ देश के अन्नी हिस्सों में बड़ी संख्या में लोग आज दिवाली का जब दूसरा दिन होता है तो नवबर्ष की भी शुरुआत करते हैं और हमारी यहां तो हिसाब किताब भी दिवाली के से पूरा होता है और दिवाली के दूसरे दिन से शुरू होता है कि खास करके गुजरात में कल नया साल होता है कि तो मैं आज नौशेरा की इस वीर भूमी से गुजरात के लोगों को भी और जहां जहां नवर्ष मनाते उन सब को भी अनेक अनेक मंगल कामनाय उनके लिए देता हूँ साथियों जब यहां नौशेरा की पवित्र भूमी पर उत्रा यहां की मिट्टी का स्पर्श किया तो इक अलगी भावना एक अलगी रोमांच से मेरा मन भर गया यहां का इतिहास भारतिय सेना की वित्ता का जैगोस करता है हर चोटी से विजय गोस सुनाई देता है यहां का वर्तमान यहां का वर्तमान आप जैसे वीर जवानों की विर्ता का जीता जागता उदाहरन है विर्ता का जिन्दा सबूत मेरे सामने मौजूद है नौसे राने हर युद्ध का हर चद्म का हर शड्यंत्र का माकूल जवाब देकर कश्मीर और स्रीनगर के प्रहरी का काम किया है आजादी के तुरंद बाद ही दुश्मनों ने इस पर नजर घड़ा करके रखी हुई थी नौसरा पर हमला हुआ दुश्मनों ने उंचाई पर बैठकर इस पर कब्जा जमाने की कोशिस की और अभी जो मुझे पूरा बृत्त देख वीडियो समेच सारी चीज़ मुझे देखना समेचने का मोका मिला और मुझे खुशी है कि नौसरा के जाबाजों के शौरियों के सामने सारी साजी से धरी की धरी रह गई दोस्तों भारत्य सेना की ताकत क्या होती है इसका एसास दुस्मन को शुरूआ के दिनों में ही लग गया फैजी कि मैं नमन करता हूं नोशरा के शेर ब्रिगेडियर महमद उस्मान को नायक जद्धनाज सींजी को जिनों ने देश की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया मैं पडाम करता हूं लेपिनेंट और और राने को जिनों ने भारत्य सेना की जीत का नास्ता तसस्त किया था ऐसे कितने ही वीरों ने नौशेरा की इस धर्ति पर गर्वी की गासा है लिखी है कि अपने रक्त से लिखी है अपने प्राकंद से लिखी है अपने पूर्शार से लिखी है देश के लिए जीने मरने के संकल्पों से लिखी है अभी मुझे कि मेरा सवभागता कि दिवाली के इस पवितर त्योहार पर मुझे आज दो ऐसे महापुरुसों के आशिरवात प्राव्त करने का सवभाग मेरा मेरे जीवन में एक प्रकार से अनमोल बिरासत है मुझे आशिरवात मिले स्री बलदेव सी और सी बसंद सी जी ये दोनों महापुरुष बाले कान में मा भारती की रक्षा के लिए खोज के साथ कंध से कंधा मिलाकर के साधनों के अभाव के बीच बी और जब मैं आज सुन रहाता हूं को वही जज़बा था जी वही मिला था और वर्णन ऐसे कर रहे थे जैसे आज ही अभी से आ जाये हैं ऐसा वर्णन कर रहते हैं आजादी के बाद हुए उद्ध में ऐसे अनेकों स्थानिये किश्वरों ने ब्रिगेडियर महमद उस्मान के मारदर्शन से बाल सैनिक की भूमिका निभाई थी उन्होंने अपनी जीवन की परवान न करते हुए उतनी कमरुम्र में सेना की मतद की थी नौशेरा के सौर्यों का इस सिल्सला कि तब से जो सुरू हुआ न कभी रुका है न कभी जुका है यही तो नौशेरा है सर्जिकल स्टाइक में यहां की ब्रिगेड ने जो भूमिका निभाई वो हर देश वासी को गौरों से भर देता है और वो दिन तुम्हें हमेशा यहां रखोंगा क्योंकि मैं क्यों तै कि यहां था सुर्यास्त के पहले कि सब लोग लोट करके आ जाने चाहिए और मैं हर पल फोन की घंटी पर टिक टिका के बड़ा हुआ था कि आखिर से आखिर मेरा जवान पहुंच गया क्या और कोई भी नुक्षान किये विला कि मेरे वीर जवान लोट करके आ गए पराक्रम करके आ गए शिद्धी प्रांप्त करके आ गए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद यहां अशांती भैलाने के अंगिनित कुछ सिद्ध प्रयास हुए आज भी होते हैं लेकिन हर बार आतंगवाद को मुहतोड जवाब मिलता है असत्य और अन्याय के खिलाब इस दर्ति में एक स्वाभाविक प्रेरणा है माना जाता है और मैं मानता हूँ यह अपने आप में बड़ी प्रेरणा है ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने भी अज्यात वाज के दौरान अपना कुछ समय इसी खेत्र में व्यतित किया था आज आप सब के बीश आकर मैं अपने आपको यहां की उर्जा से जुड़ा हुआ मैसूस कर रहा हूँ इस समय देश अपनी आजादी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है आजादी का अमरत महोसो गुलामी के लंबे कालखन में असंख्य बलिदान देकर हमने यह आजादी हासिल किया है इस आजादी के रक्षा करने का दाइत्वा हम सभी हिंदुस्तानियों के सर पे हैं हम सब पी जिम्मेवारी हैं आजादी के अमरत काल में हमारे सामने नए लक्ष हैं नए संकल्प हैं नई चुनोतिया भी हैं ऐसे महत्वकों कालखन में आज का भारत अपनी शक्तियों को लेकर भी सजग है और अपने संसाधनों को लेकर भी दुर्भागे से पहले हमारे देश में सेना से जुड़े संसाधनों के लिए ये मान दिया गया था कि हमें जो कुछ भी मिलेगा विदेशों से ही मिलेगा हमें टेक्नोलोजी के मामले में जुकना पड़ता था ज्यादा पैसे खर्श करने पड़ते थे नए हथियार नए उपकरण खरीदने होते थे तो प्रक्रियान सारों सांच चलती रहती थी यह एक अफसर फाइल शुरू करें वो रिटार्र हो जाए तब तक भी चीज नहीं पहुंती थी ऐसा ही कालकंटा नतीजा है कि जरूरत के समय हथियार कि फिर आपा धापी में खरीदे जाते थे यहां तक कि स्पैर पार्ट के लिए भी हम दूसरे देशों पर निर्भर रहते थे साथियों कि डिफेंस सेक्टर में आत्म निर्भरता का संकल्प उन पुराने स्थीतियों को बदलने का एक ससक्त मार्ग है कि देश के रक्षा खर्च के लिए जो बजेट होता है अब उसका करीब 65 प्रतिशत देश के भीतर ही खरीदी पर खर्च हो रहा है हमारे देश यह सब कर सकता है करके दिखाया है एक अभुत्पुर्व कदम उठाते हुई अब भारत ने ये भी तैय किया है कि दोसों से ज़्यादा साजो सामान और उपकरान अब देश के भीतर ही खरीदे जाएंगे आत्मन निर्भर भारत का यही तो संकल्प है अगले कुछ महिनों में इसमें और सामान जुड़ने वाले हैं देश को आत्मन निर्भर बनाने वाली ये पॉजिटिव लिश्ट और लंबी हो जाएगी इससे देश का डिफेंस सक्टर मजबूत होगा नएने हत्यारों उपकरों के निर्मान के लिए निवेश्ट बढ़ेगा साथ क्यों आज हमारे देश के भीतर अर्जुन टैंक बन रहे हैं तेजस जैसे अत्याथुनिक लाइट कॉमपक्ट एरकाप बन रहे हैं अभी विज हमारी जो और्डिनेंस सक्टरीज थी वो अब स्पेशलाइज सेक्टर में आदुनिक रक्षा उपकरन बनाएगी आज हमारा प्राइवेट सेक्टर भी राष्ट रक्षा के संकल्प का सार्थी बन रहा है हमारे कई नए डिफेंस स्टाटप्स आज अपना परचम लहरा रह है हमारे नवजवान 20-25 साल के नवजवान क्या क्या चीज़े लेकर क्या रहा है गर्व होता है कि साथियों कि उत्तर प्रदेश और तमिलनाडू में बन रहे डिफेंस कोरिडोर कि इस स्पीड को और तेज करने वाले हैं यह सारे कदम जो आज हम उठा रहे हैं वो भारत के सामर्थ के साथ साथ डिफेंस एक्सपोर्टर के रूप में हमारी पहचान को भी ससक्त करने वाले हैं साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है को अतिभारह को अतिभारह कि समर्था नाम यानि जो समर्थ होता है उसके लिए अतिभार माइने नहीं रखता वो सहज ही अपने संक्तल्पों को सिद्ध करता है इसलिए आज हमें बदलती दुनिया युद्ध के बदलते स्वरूप के अनुसार ही अपनी शैन्य शक्ति को भी बढ़ाना है उसको नए ताकत के साथ ढालना भी है हमें अपनी तैयारियों को दुनिया में हो रहे इस तेज परिवर्तन के अनुकुल ही ढालना ही होगा हमें मालू है किसे जम्हें हाथी गोड़े पर लड़ाई या होती थी अब कोई सोच नहीं सकता हाथी गोड़े की लड़ाई रूप बदल गया पहले शायद युद्ध के रूप बदलने में दसकों लग जाते होंगे सतादिया लग जाते होगी आज तो सुबह एक तरीका होगा तो शांग को दूसरा तरीका होगा लड़ाई का इतनी तेजी से टक्नोलोजी अपनी जगा बना रही है आज की युद्ध कला सिर्फ ऑपरेशन्स के तोर तरीकों तकी सिमित नहीं है आज अलग अलग पहलूँ में बहतर तालमेल टेक्नोलोजी और हैब्रेट ट्रेक्टिस का उप्योग बहुत बड़ा फर्क डाल सकता है संगठी देतरुत्व एक्षन में बहतर सामनवाए आज बहुत जरूरी है इसलिए बीते समय से हर्स्तर पर लगातार रिफार्म्स किये जा रहे है चीफ अब डिफेंस टाप की नियूक्ति हो या डिपार्टमेंट अब मिलिटरी एफेस का गठन यह हमारी शैन्य सक्ति को बदलते समय के साथ कदमताल करने में एहम रोल निभा रहे हैं साथियों आधुनिक बॉर्डर इंफ्रास्टर्टर भी हमारी शैन्य ताकत को और मजबुत करने वाला है सीमा वर्ती इलाकों की कनेक्टिविटी को लेकर पहले कैसे काम होता था यह आज देश के लोग आप सभी भली भाती जानते हैं अब आज लदाग से लेकर के अरोनाचल प्रदेश तक जेसल मेर से लेकर के अन्नवान निकोवार दीप तक हमारे बॉर्डर एडियाज में हमारे समुद्रिक तट पर जहां सामान्य कनेक्टिविटी भी नहीं होती थी वहाँ आज वहाँ आदुरिक रोड बड़े बड़े टनेल्स पूल और अप्टिकल फाइवर देश से नेटवर्क बिछाए जा रहे हैं इससे हमारी डिप्लाइमेंट केपेविलिटी में तो गुद्पुर्वा है सुदार हुआ ही है सैनिकों को भी अब भहुत अधिक सुविदा हो रही है साथियों कि नारी शक्ति को नए और समर्थ भारत की शक्ति बनाने का गंबीर प्र्यास बीते साथ सालों में हर सेक्टर में किया जा रहा है देश की रक्षा के खेतर में भी भारत की बेटियों की भागिदारी अम नई बुलंदी के तरफ बढ़ रही है कि नेवी और एरफोर्स में अग्रीम मूर्चों पर तैनाती के बार अब आर्मी में भी महिलाओं की भूमिका का विस्तार हो रहा है कि मिल्ट्री प्रुलिस के द्वारा बेटियों के लिए खोलने के बाद अम महिला अपसरों को पर्वानेंट कमिशन देना इसी भागिदारी के विस्तार का ही हिस्सा है अब बेटियों के लिए नेशनल डिफेंस अकडेमी राश्ट्रिय मिल्टरी स्कूल और राश्ट्रिय इंडियन मिल्टरी कॉलेज जैसे देश के प्रीमियर मिल्टरी संस्थानों के दरवाजे खोले जा रहे हैं इसी वर्ष 15 अगस को मैंने लाल के लिए से ये भी घोशना की थी कि अब देश भर के सभी सैनी स्कूलों में बेटियों को भी पढ़ाई का आउसर मिलेगा इस पर भी तेजी से काम शुरू हो गया है साथियों मुझे आप जैसे देश के रक्षकों की वर्दी में केवल अथा सामर्थ के ही दर्शन नहीं होते मैं जब आपको देखता हूँ तो मुझे दर्शन होते हैं अटल सेवा भाव के अडिक संकल प्रशक्ति के और अतुल्निय संवेदन शिल्ता के इसलिए भारत की सेना दुनिया की किसी भी दूसरी सेना से अलग है उसकी एक अलग पहचान है आप विश्व की शिर्ष सेनाओ की तरफ एक प्रफेशनल फोर्स तो है ही लेकिन आपके मानविय मुल्य कि आपके भारतिय संस्कार आपको और उसे अलग एक असाधारन व्यक्तित्व के धनी बनाते हैं आपके लिए सेना में आना एक नोकरी नहीं है पहली तारीक को तंखा आएगा इसके लिए नहीं आये है आपके लिए सेना में आना एक साधना है साधना जैसे कभी रुशी मुनी साधना करते थे ना मैं आपके हर्यक के भीतर वो साधक का रूप देख रहा हूं और आप मा भारती की साधना कर रहे हैं आप जीवन को सुचाई पर ले जा रहा हैं कि जिसमें एक सुतीस करोर देश्वास्यों की जिन्दगी जैसे आपके भीतर समाहित हो जाती है यह साधना का मार्ग है और हम तो भगवान राम में अपने सरवुच्च आदर्श खोजने वाले लोग हैं लंका विजय करने के बाद भगवान राम जब अवध्य लोटे थे तो यही उद्गोश करके लोटे थे अपी स्वान में लंका नमे लक्ष्पन रोचते जनिनी जन्म भूमिच्य स्वर्गाद अपी गरिये शी यानि सोने और समरुत्नी से भरपूर लंका को हमने जीता जरूर है लेकिन हमारी ये लड़ाई हमारे सिध्धानत और मानवता की रक्षा के लिए थी हमारे लिए तो हमारी जन्म भूमी है हमारी है हमें वहीं लोटकर उसी के लिए जीना है और इसलिए जो प्रभू राम लोटकर आये तो पूरी अयोध्या ने उनका स्वागत एक मां के रूप में किया अयोध्या के हर नर्नारी ने यहां तक की पूरी भारत वर्ष ने दिवाली का आयोजन कर दिया यही भाव हमें औरों से अलग बनाता है हमारी यही उद्दात भावना हमें मानविय मुल्यों के उस अमर्ष सिख़र पर विराजमान करती हैं जो समय के कोलाहल में सब्यताओं के हलचल में भी हडी गरेती है कि इतिहास बनते हैं इतिहास बिगड़ते हैं सत्ताइब आती है सत्ते हैं सामराज चूपते हैं कि दाते हैं लेकिन भात हजारों साल पहले भी अमर था भारत आज भी अमर है और हजारों साल बाद भी अमर रहेगा हम रास को शासन सत्ता और सामराज्य के रूप में नहीं देखते हैं हमारे लिए तो ये साक्षात जीवन्त आत्मा है इसकी रक्षा हमारे लिए केवाई भावगोलिक रेखाओं की रक्षा भर नहीं है हमारे लिए राष्ट्र रक्षा का आर्था है इस राष्ट्रिय जीवन्तता की रक्षा राष्ट्रिय एकता की रक्षा और राष्ट्रिय अखंडता की रक्षा इसलिए हमारी सेनाओं में आकास छुता साउर्य है तो उनके दिलों में मानवता और करुणा का सागर भी है इसलिए हमारी सेनाएं केवल सिमाओं पर ही प्राक्रम नहीं दिखाती जब देश को जरुरत परती है तो आप सब आपदा विपदा बिमारी महामारी से देश समाचों की हिवाज़त के लिए मैदान में उतर आते हैं जहां कोई नहीं पहुँचे वहां भारत की सेनाएं पहुँचे यह आज देश का एक अटूट विश्वास बन गया है हर हिंदुस्तानी के मन में से यह भाव अपने आप प्रगण होता है यह आगे न अरे चिंता नहीं अब हो गया है यह छोटी चीज़ नहीं आप देश के घंड़ता और सार्व भौमित्ता के प्रहरी है एक भारत स्रेष्ट भारत के संकल्प के प्रहरी है मुझे पूरा भरोसा है कि आपके शार्य की प्रहरा से हम अपने भारत को सिर्ष उचाईयों तक ले कर जाएंगे साथियों दिपावली के आपको भी शुब कामना है आपके परिवान जनों को शुब कामना है और आप जैसे वीर बेटे बेटियों को जन्म देने वाली उन माताओं को भी मेरे प्रणाव है मैं फिर एक बार आप सब को दिपावली की अनेक अनेक शुब कामना है देता हूं मेरे साथ पूरी ताकत से भोलिए भारत माता की जैसे भारत माता की जैसे भारत माता की जैसे बहुत बहुत धन्यवाद